कि अब्रीबन के वाइर गुड़ इबनिंग तो अलोख फ्यूंग जुड़ जाए सब लोग अब आज मेरी आप लोगों को तक होत में बताये मुझे पाप लोगों की ठीक चल रही होगी और फिर से हम लोग मिले हैं और आज का जो कुछ नया टॉपिक है मद्यप्रदेश की राजविवस्था यह हम बोल सकते हैं कि मद्यप्रदेश की संवयधानिक विवस्था देखिए एक बात आप लोग सब समझ लीजीएगा कि मद्यप्रदेश की प्रश्न आते हैं पहली बार और दूसरी बात यह कि मद्ध्रतेश की पॉलिटी से आप देखोगी ना फैक्शुल कॉशन बहुत आते हैं राजिपाल की संबंद में मुख्यमंत्री के संबंद में या मांद की चले विदासवा अद्यक्ष के संबंद में महादी वकता के संबंद में तो जब भी आप लोग जब भी आप लोग MP की quality पढ़ें MP की quality को factual level पर आप ज्यादा पढ़ें और MP quality से प्रेश्ण कैसे आते हैं यह में आपको एक तो हम देखेंगे यहां पर MCQ series में साथ ही साथ जो पुराने पेपर हैं आप पुराने पेपरों को भी उठा कर देखिएगा कि किस-किस प्रकार के आपके प्रेश्ण आये हुए हैं ठीक है अब आज मेरी अलब कमारी बढ़वा दें आपके आवाज को ठीक है तो बोलते हैं तो बहुत सब ठीक होंगे और खूब सारी महनत कर रहे होंगे ऐसे महनत करते रहें और आप देखेंगे कि आपका result आपके हाथ में रहेगा ठीक है चलिए तो आगे को अगे भड़ते हैं अपका समय बहुत कीमति है उसको हम लोग बढ़ते हैं तो पहला प्रेश्न आप लोगों के लिए रहा में जारा रहा सबीगों सबीकısतर करें प्रॉपर वेमें परस्ना आप लोगों के सामने ये रहा कि श्रीमत्यानानन दी पटेल प ! कि सी बारे में प्रश्ण यह आनंदी पटेल के बारे में प्रश्ण है और आप लोगों के सामने यह रहा कि यह गुजरात राज्ज की पहली महला मुख्यमंत्री है दूसरा वर्श 2018 से 2019 के बीच मद्य प्रदेश के साथ साथ 36 गड़ की राज्यपाल भी रही है और मद्य प्रदेश की दूसरी महला राज्यपाल रही है और इन्हें राष्ट पती दौरा स्रेश्ट प्रसासनिक पुरुतकार भी प्रदान किया जा चुका है तो आपको बताना है कि इन में से कौन सा गलत है गलत वाले ऑप्षन की साथ आपको बताना है एक दो या तीन या चौता कौन सा बताईए अंसर करिए हाँ कृच्ण देखोंगे की इसका उत्तर डी बता रहे हैं कि कहित जैतना प्रजापती ने बताया है त्रीया चोहान ने बी बताया है और आप देखोंगे कि दूलगा सुलगी ने डी बताया है कमले Avengers पुष्वा ने भी बताया है चलिए मैं आपको बताओं कि इसका उत्तर होगा आपका D जिसका भी उत्तर D है उसका एकदम से सही है जिसका प्रसासनिक पुरतकार यह से वक्त होडी है जिनको स्रेष्ट प्रसासनिक पुरतकार दिया जाएगा तो जहां तक है मुझे लगता है कि जिसका भी उत्तर डी है उसका उत्तर एकदम सही है बागी ऊपर के तीनों जो आपके अम बोल सकते हैं कि बिंदू थे वो एकदम से राइट है आप इसको मैच कर सकते हैं ठीक है चलिए तो आगे बढ़ते हैं यह आनंदी पटेल के बारे म अगे बात करते हैं नेक्स्ट अब बताईए मुझे अगला प्रिश्न बहुत ही महत्पूर है उपरियुक्त में से किन राजिपाल का कारिकाल के दौरान राष्टपदी सासन लगाया गया तो आपको बताना है तो आपको बताना है तो आपको मालूम है कि प्रेशिडेंट रूज लगता है राष्ट पदीशांस लगता है तो आपशन दी और स्री सत्यन आरायन सीन्ह, कम चन्डी और आपको स्री सम पुनाचा और मह्मूर अली खान तो आपको बताना है क्या एक बाके DO है क्या 1-Do 3 है क्या 1-3-4 है या उपरियुक्त सभी है इन में से कौन-कौन स प्रियास करें क्या उत्तर रहेगा तो तुरेंद्र ने बताया है डी और महेंद्र ने बताया है तो जिसका भी सी उत्तर है उसका उत्तार एक डम से सही है, ज्यारखन यानि कि स्री सत्य नहराएंट सिना के समय लगा हुआ है, मेहमूध अली के समय लगा हुआ है और सीम पुनाचागे के मुझाय के समय यह नहीं लगा है ज्यारखना, तब आप को मालूम है कि यह ज्टासन सासन समयरे बाद को जब राज्ज में और जो है समधानिक तंद्र बिफल होने लगता है तो आप देखोगे आर्टिकल 356 के तहत लगता है और जब जो केंदर के नियमों केंट सा राज्य काम नहीं करता है तो आटिकल 365 के तहरा राष्ट-पदी शासन लगता है जब भी राष्ट- राज्जी की आजात्मी है और फिर आप देखोगे किन सरकार जो है अपने इसाफ से काम करता है ठीक है ना चलिए वेरी गुड आगे बटते है नेक्ष्ट अब आप मुझे बता ही अगला प्रश्णा आप लोगों के सामने है उपर्युक्त मद्यप्रदेश के राज्यपालों का काल क्रम सही काल क्रम बताना है अब तीन है अब तीन के फिर ऑप्शन दिये हुए पहला केसी रेड़ी केम चांडी डॉक्टर बल्राम जाखड केम चांडी केसी रेड़ी बल्राम जाखड केसी रेड़ी बल्राम जाखड केसी रेड़ी बल्राम जाखड केसी रेड़ी केम चांडी केम चांडी बल्राम जाखड केसी रेड़ी अब आब बताईए कि इन चारों में कम पहले कोन आया फिर क्वन आया पिर कोन आया बतागे कौशन नमबर तीन छेतना प्रजापती ने यह उत्तर बताया है महेंद राजावत ने इह बताया है और अनुपम शुकला ने भी बताया है बिलकुल सही बात है ठीक है चिंटी ने भी यह बताया है बाई बिल्कुल सही बात है इसका उत्तर होगा कौन सा यह उत्तर होगा पहले केसी रेड़ी और केम चांडी फिर डॉक्टर बलराम जाखड यह वाला सिक्वेंस एकदम से सही है ठीक है तो राजिपालों का क्रम आप लोग याद कर लीज चुका है तो आप ध्यार रखना कि सब की आपको क्रोनोलोजी याद होना चाहिए और इसकी एक ट्रिक है आप लोग ट्रिक बना के याद कर सकते है राजिपालों का क्रम जैसे एक ट्रिक है सीता हरिकन नियाई कैसा एक ट्रिक बनवाई मैंने क्लास में बच्चों को पढ़ मैचिंग आपकी दिया हुआ है विच पेर इस रॉंगली मैज्ड अब देख लाल दी तंडन इनके सामने दिया हुआ है लखनव ओपी कोहली इनके सामने दिया हुआ है गुजराग रामिशा ठाकुर जहार खंड और डॉक्टर महावीर भाई लहार लाहुर यह अप जहां तक हम देख पा रहे हैं कि इन्मे आपको यह बताना है कि यह सवीन के जन्मिस्था यह बताना है बाकी सब ठीक है तो जहां तक मुझे ऐसा लगता है इसका बी उत्तर होना चाहिए कोई यहां रखनाँ नहीं तो आप बता सकते हैं आप बी क्योंकि ओपी कोली का जन्द डेली में हुआ है बाकी यह सब ठीक है यह लाल जी टंचन लखनाँ की है और आपको मालूँ है की लाल जी टंचन की तो यह बहुत अच्छी भुख है आप देखोगे अनकला अनकहा लखनाँ इनकी यह book है अनकहा लखनव अनकहा लखनव तो आप देखोगे आपका 20 का उत्तर हो जाएगा तो लालदी टिंडन का नाम आप याद रखें महेंद राजावत ने ठीक होता है चलो हाँ ट्रिक में आपको लिखवा के डलवा दूँगा आप चुकि बहुत सारे कॉश्चन है बड़ी ट्रिक है तो भी ट्रिक पर बात ना करके हम कॉश्चन लगाए तो उस पर ध्यान दो चली अगला अब आप बताईए कि मद्यप्रद कि निगा जीए और इसका उत्तर करिए सब लोग सबसे लंबा कारिकाल और सब्सक्वी चोड़ा कारिकाल किं किन का रहा है आप लोगों को बताना है आय Whats 17 ढ swab hour गो ने जैसे परट्टबी शी तर्मईया और हरी विनायक पाटशकर हरी विनायक पाटशकर पठच्वा पठत् उत्तर होगा आपके अनुसार इसका, ठीक है, question no.5, B, अधितर लोग B की ओर जा रहे हैं, ठीक है, चलिए, तो हम इसका उत्तर देखेंगे, जहां तक लगता है, B उत्तर होने चाहिए, हरी बिनाएक पार्डस्कर का सबसे ज़्यादा रहा है, और पट्टा भी सिधर मईया का सबसे छोड़ा रहा है, तो B के साथ सब सहमत है, ठीक है, B उत्तर सबका सही है, ओपी कोली गुजरात्ये तो थे, पर उनका जन दिल्ली में हुआ है, परमार साहब, सुन रहे हैं ना, ठीक है, चली आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, अगला प्रेशन, आप लोग के सामने ये रहा, अब तक कौन-कौन सी महला ये मद्य परदेश की राजिपाल रह चुकी है, सरला ग्रेवाल, उमा भारती, सरला ग्रेवाल, आसा भोशले, आनंदी पटेल, सरला ग्रेवाल, बीरा नाराएन और आनंदी पटेल, बताइए इनमें से कौन सी दो महलाएं हैं जो मद्य प्रदेश की राज़िपाल रह चुकी है उत्तर करिएगा क्या उत्तर होगा इसमें बताने का प्रयास करें हाँ जी सबका उत्तर एकदम से सही है इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं आनंदी पटेल दूसरी थी पहली थी सरला ग्रेवाल तो सी उत्तर एकदम से सही है चली आगे बढ़ते हैं नेक्ष्ट बताईए मद्य प्रदेश के पूर्व राज़िपाल बलराम जाखड क किस लोकसवा के अध्यक्ष पद पर रहें आपको मालूम है कि यह दो लोकसवा के अध्यक्ष रह चुकी है और मद्य प्रदेश के राज़िपाल भी रह चुकी है तो लोकसवा में छटवी वा साथवी साथवी वा आठवी आठवी नौवी नौवी दसवी बताईए कौन स यह आपके लोगसवा की राजिपाल रह चुकी है डॉक्टर बल्राम जाखड बड़ा नाम है बड़ा व्यर्पित्तो है पुशन नमबर साथ का उत्तर क्या होगा बताईए आपके अध्यक्ष रह चुकी है और ध्यान रखना लोकसवा अध्यक्ष जो रहता है पूरी लोकसवा का सबसे पूरी लोकसवा की कारवाई और लोकसवा की सभी लोक sava में अनुसासन को बनाए रखना ये पूरी जिम्मिदारी लोक sava अध्यक्ष करों दिया करता है कि कौन सा विद्यक धन विदयक होगा या नहीं हओगा व्यार करना लोक एक गड़ा पद है कि आप सब लोग इसां को याद रखर एक है चलो आगे अगला प्रेश्न बताईए, मद्ध प्रदेश के ऐसे राज्यपाल जिनका जन्व मद्ध प्रदेश नहीं हुआ है, आपको बताना है ऐसे कौन से राज्यपाल है, कुवर मुहम्मद अली खान, केम चांडी, स्री नरजननात बांचू, सत्य नारायन सिना, इन वैसे कौन से र बताईए, हाँ जी, सबका उत्तर सही है, बिल्कुल, सत्य नारायन वांचू, बिल्कुल सही बात है, C, C is the right answer, ठीके न, और आपको बत मालूम है कि इनका जन्व सत्य ना में हुआ था, ठीके न, पहली बात, और दूसरी बात ध्यार रखने है, सिविल सेवक भी रह चुकी है, तो C is the right answer, C उत्तर हो गए, हाँ जी, बिल्कुल, आप लोगों ने सही बताया है, चली, आगे बढ़ते है, next, अब बताईए, वर्स 2000 के बाद, वर्स 2000 के बाद, वर्स 2000 के बाद, विधान सवा के आम चुनावों में, मत्य परदेश, विधान सवा में सरवाधिक महलाय मि कवाय में आपको बतानाय थी, सरवाधिक महलाय में में चुने कि effort में पर water किद अब बताईए, आधारा में में 70 of thebek विधान सवा. यह अभी तक के इतनी महला है कभी भी चुनकर नहीं आई 2000 के बाद आप देखोगे 27 महला है बिधायक बनी है मैंने बाद को आप हाजी वेरी गुड आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अखले बताईए मद्यप्रदेश के कौन से राजिपाल है जो बॉंबे उच्छ न्याले और सर्वोच न्याले में अधिवक्ता रह चुकी है बड़ा टप कोशन है ज्यान से पढ़ेंगे बिच गवर्नर आप मद्यप्रदेश हैजवीन एंड एडवोकेट इन बॉंबे हाई कोट एंड सुप्रीम कोट किस किस में कौन से रह चुके हैं मद्यप्रदेश के डॉक्तर हरी बिनायक पाटसकर रहे हैं या फिर आप देखोगे कि राम प्रकाश गुपता या ओपी कोहली या स्रीयम पुनाचा कौन से इन में से रहे हैं बताईए कोशन नमबर 10 का उत्तर क्या होगा हाँ जी हरी बिनायक पाटसकर is the right answer इनकी बारे में पढ़ोगे तो आपको मालूम पढ़ जाएगा हाँ पाटसकर सही बताया है इनकी बारे में पढ़ोगे तो आपको मालूम बढ़ जाएगा चलवागे बढ़ते हैं चलिए बताईए मध्य प्रदेश के पूर्व राजिपाल स्री रामेस और ठाकुर अन्य राज्यों के भी राजिपाल रहे चुकी हैं अब आपको बताना है कौन-कौन से राज्यपाल होगे करनाटक आंधर-प्रदेश औरीशा तृपुरा 36 उत्तर प्रदेश 36 एर धार केरल ऑडी ता बिहार इनमें से जो आपके पूर राज पाल है रामेश हवा ठाकुर रामेश हवा ताकुर कहा कहां के राजिपाल मध्य-प्रदेश केलाव ह क्वेशन नमर 11 तो उत्तर बताईए आप मुझे क्या होगा चलिए मैं आपको बता देता हूं is the right answer करनाटक आंद प्रदेश और उडिसा जिनको नहीं पता यह उत्तर होगा ज्यार रखना तो आपको ऐसे क्यार करना है ऐसे प्रशन आते हैं पॉलिटी में नॉर्मल नहीं आएगा एना MP की पॉलिटी में कॉंसेप्ट्यूल कम फैक्ट्यूल ज्यादा आते हैं तो जिस प्रकार के मैं कॉशन पूछ रहा हूं न अब सारे राजजिपालों की बारे में तवर रह डिटेल में पढ़न पड़ेगा आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे बैठके तब जाके इस प्रकार के कॉशन सौल्व होंगे अनिता नहीं होंगे गलत करके और सरल कॉशन होते हैं यह तो MP की पॉलिटी आप बिसेस रूप में पढ़िएगा अच्छे से चली आगे नेक्ट अजी बताईए मध्य प्रदेश के राजिपाल की शक्ति के अंतरगत नहीं अच्छा पावर पूची हुई है बिच आप दी फॉलाइंड दस नौट कम अंडर पावर पंशन ऑफ दी गवर्नर ऑफ मध्य प्रदेश मतला कौन सा काम इसमें मध्य प्रदेश नहीं कर सकता राज मंत्री परस इन में से कौन सा काम राजिपाल की अधिकार में नहीं आता है आप लोगों को बताना है ज्यान से पढ़ियेगा कौन सी पावर राजिपाल में नहीं है तो अप्इंट नहीं है सग्रोथा सिर्णेन नीमा फ्रदेश पावर रहिंट देल इस नहीं ुb नटो आप टॉष्ट इसेयरें आप दायाना है अशुम ने दीपाल रहिंट व्रॉश्म ऴस्ट चे प्रदेश बटधए दीवताया है प्रिया चोहान डीवताया है पंकज राजसी गया आतोब राश्डवकाल के है आक को मालोолж मैं राश्ठ्थ पती का ओन ये यह पावर किसके हाथ में है राष्ट्रपदी के हाथ में ध्यान रखना निरवाचनायो कि अध्यक्ष को न्युक्ष तो राज़िपाल कर सकता है पर हटाने का अधिकार आप देखोगे तो किसके पास है राष्ट्रपदी के पास है हाँ हां very good सते आप लोगों ने चल्ए आगे बढ़ते हैं next तो अब बताई है तो मध्यप्रदेश की मध्यप्रदेस लोकषवा सी टों में and संगय कितनी में कितनी हैं पहले बताना है सद्ट्रेश का कि भी स्ट्रथिष चोक सभाध है उसमेंद्ड प्रदेश नगउक सभाध सीट में पालब मद्ध्रदेश में 29 लोग सभाध हैं अब आपको बहतना है कि this किसमें STSE के लिए कितनी है साथ चार आपका छे चार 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 या आपका छे पाँच कितनी कितनी है आप लोग यह बताएंगे ठीक है न लगा यह दिमाग कितनी होंगी question number 13 question number 13 तो 13 का मैं आपको बता देता हूँ कि schedule tribe के लिए 6 है और schedule caste के लिए कितनी है चार द्यार रखना तो आप C उत्तर इसका हो जाएगा जिन्नोंने भी C chain किया है उनका एकदम से सही है हाजी बिल्कुल सही है आगे बढ़ते हैं चलिए आख बताईए हाल ही मैं राजसवा के लिए निर्वाची सदस्त कौन-कौन से है मद्धिप्रदेश के अभी आप हाली में MP की और से एल मुरुगन है ना उमेशनात महराज माया नरौलिया या परियुक सभी हाली में पताई है क्या उतर हो जाएक क्व आपका 14 का उतर हो जाएगा मुटियूक सबी इस परकार के परशनों में बी के साथ आप लोगों को चाना है या बिल्कुल सही है सब लोगों का एगजक रैहे चलिए आगे बढ़ते है निक्ट्ष अब मुझे बताईए इंद्रा गांध इंद्रा गांधी बिजानसभा भवन कौन सी पहाड़ी पर अरेरा हिल्स पर स्यामला हिल्स पर लाल घाटी पर राय सीना हिल्स पर बता यह किस पर है हां जी बिल्कुल सबका सही है अरेरा हिल्स इस दा राइट आंसर पंद्रा का यह उत्तर हो जाएगा हां जी बिल्कुल सही है चलो पहले आपको मालूम है जब मद्य प्रदेश का गठन हुआ था at 1956 में मध्य प्रदेश के जो था उसको मिंटो हॉल द्यारगना फिर मध्य प्रदेश की दूसरी नवीर sacred ynसावां को इंद्रा तो यह पंदने सीटे प्राप्त करना आवश्यक है यानि कि मद्यप्रदेश की अगर विधान सवा है या रगना और आपको मालूमें कि विपक्ष्का दर्जा प्राप्त करने के लिए विपक्ष का दर्जा प्राप्त करने के लिए कितनी सीट होना आवश्यक है 25-30-2023 जैसे कि आपको मालूम है कि मद्रदेश में रूलिंग पार्टी है बीजेपी और आपको मालूम है कि विपक्ष है कॉंग्रेश क्या रखना तो आप लोगों को बताना है कि कौन सी जो है विपक्ष की पार्टी के लिए बन वाई 10 परसेंट होना आवश्यक है तो मद्रदेश में विदान सभागी 230 इनका बन वाई 10 कितना होगा काट दीजिए 30 सीट है विपक्ष की पार्टी बनना है तो कम से कम 30 होना चाहिए इस से कम नहीं लोगोगो और चलि कोई बात नहीं आगे बढ़ते हैं चलिंदे मैं से कौन मद्रदेश के कार Hahn के लिछ इव अरक ना परद Recommand segunda All injustice जीडीरेशनय दिजिशिख भी नायममूर्थी जीडि जीप इसी अब य तो क्लियर इए अगर्लों ने पढ़े होंगे question number 17, है न, C है क्योंकि GD दिक्षित नहीं है, ज्यार रखना, बाकी ये रहे हैं, ये रहे हैं, ये रहे हैं, बट ये नहीं रहे हैं, ज्यार रखना, तो C is the right answer, जिनका जिनोंने भी C लगाया है, उनका उत्तर आपका एकदम सही है, चले, आगे बढ़ते हैं, next, अगला, मत्य प्रदेश के पूर्व राज्यपाल, है न, राम नरेश यादव, जिनका वर्स 2000, फुला में निदन है, वो है किस राज्य के पूर्व मुख्य मंत्र रहे है, आपको बताना है, राम नरेश यादव किस राज्य के पूर्व मंत्री रहे है, छत्तिसगड, राजिस्तान, महराश्च, उत्तर प्रदेश, बताएं, तहाँ के यह सी हाँ यूपी बिल्कुल सही है आपको मालों है राम नरेश यादव पहले आपकी बीजेपी पार्डी के थे बाद में एक कॉंग्रेस पार्डी में भी गए दोनों पार्डियों में इन्हों नहीं रहा है राम नरेश यादव का कभी जमीन से जुड़े हुए व्यक्ति थे चल और नाइटी सेवंटी सेवन बताईए कब मद्रदेस में राष्ट पदीशादन पहली बार लगा है कौन बताएगा पटाबट से मुझे राष्ट पदीशादन कब लगा यह बताईए प्रतमबार में हाँ पर्थम बार पूछा है तो 90-77 ठीक है न दी इस दा प्राइटान दी जिनका भी दी है बहुत बढ़िया वेरी गुड चलिए अब बताइए आप मद्य प्रदेश में नेमन कारिवाग राज़िपाल में सरवाद एक लंबा ऐसे कौन से राज़िपाल है जो कारिवाग भी रहे थे और लंबा कारिकाल भी किया है वे इमांग दा फॉल्वाइंग गवर्नर अब मध्य प्रदेश हैट दा लार्जेस्ट कैन्योर अटिंग भी रहे है और आप दिको के लार्जेस्ट भी रहे है उनका एक्टिंग के रूप में तीक है नयमूर्थी पीवी दीख्षित नयमूर्थी एंडी हो जा ओपी कहली क्वेशन नमबर 20 का उत्तर क्या है सी हाँ जी सी उत्तर आपका एक दम्स का सही है क्वेशन नमबर 20 का चली आगे नेक्ष अभी बताईए यह संविधान संसुधन से भी निम्न मैंसे कौन सा संविधान संसुधन मद्यपरदेश की विधान सभाप परिशद का प्रावधान किया गया था मतलब जैसे की आप देखोगे मद्यपरदेश में बरतमान में विध नहीं कुछ ही राज्ये हैं गई जने में पिधान परिशद का प्रावधान किया गया है और बिधान परशद राज्ये जिनने प्रावधान किया गया है है इसकी recommendation विदानसवा करती है और finalist को मंजूरी संसत प्रदान करती है तो हमारे यहां पर अभी है नहीं चलिए आगे बताइए राज विदानसवा की कितनी सीट है स्टी और स्टी के लिए स्टी के लिए लियार रखना कर्म कर्म अगर वेकार हो जाएगा तो पूरा उत्तर गलत हो जाएगा घ्यान से पढ़िये पहले स्टी कास्ट की बताना है स्टी के बताना है इसके साफ जो तर क्या होगा 22 का 22 का उत्तर 22 का उत्तर होगा ए इनके लिए कितनी है 35 और इनके लिए 47 बी नहीं होगा सिक्वेंस मत बिगाड़ी आप इस बिगाड़ होगे तो पर दिक्कत होगी चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बताइए विचार करना है राजिपाल एक राजमंत्री बर्सत दो हाई कोड के मुख्य ने आए दिस तीन विधानसवाद द्यक्षा आपको बताना है कि कारेपालिका के अंग कौन-कौन से है बिच आप दी एवव आर दा पार्ट ऑफ एग्जीकेटिव ध्यार रखना केवल एक केवल एक वाद दो एक तीन वाद चार या उपर युग सभी इसमें कारेपालिका का भाग कौन-कौन है आपने पढ़ा होगा कारेपालिका क्या होती है बिधाय का क्या होती है तो ती ऐसाथ जा सकते हो कि राजिपाल भी होता है और राज की मंत्री बशचत है हाई हो जाएग मैं विधान सवादयक्ष आप देखोंगे विधाय का भाग हो जाएगा तो क्या हो जाएगा थी यकवा आप का दो तौन मेरे इसांब से सबी उत्तर होगा बी, इस दर राइट होती है, चली, आगे, नेक्ष्ट, राज्यपाल के संबंध में विचार करें, ठीक है न, राज्यपाल राष्ट पदी के प्रसयात, प्रसात परियंतर पद्धारण करता है, मद्यप्रदेश के प्रसम राज्यपाल पट्टा अभिशी तर मैया थे, अनु अन्सेग कोई भी असत्य नहीं, आपको बताना है, असत्य कौन सा नहीं है, ठीक है न, कॉश्ण ननमर 24 का, असत्य कौन सा नहीं है, बताईये, डी, अधिक तर लोग डी क farklı happy है, सभी सही तो और वह जैंट आए धैक है न, और रजनी नहिरवार ने d सुरी सरसी गलत है हाँ जी तो आप देखोगे इसका उत्तर होगा इसके अनुसार उत्तर होगा ए क्योंकि तीसरा गलत है वाई देखो यहां यह तो सही है राज जिपाल राजगी साहँ में जाने को पर यह आठिकल गलत है वाई तो यह चोड़ी चोड़ी बाते हैं, ध्यान से पढ़ना है, OMG से काम नहीं चलेगा, तो इसमें आर्टिकल आपको ठीक से देखना था, इसी प्रकार पेपर में भी आपको बड़े ध्यान से धहरे पूरुवग आपको चेक करना रहता है, चली, आगे बताईए, बिचार करें, केम चांडी, सतिनारायन सिना, एनन बांचू, बी के दोवे, उपरियुक्त में से कौन मद्यप्रदेश के राजपाल नहीं रहे है, इन में से कौन सा राजपाल नहीं रहा है, केम चांडू, सतिनारायन सिना, एनन बांचू, बी के दोवे, तो इसमें इतना सोचने की जरू नेक्स्ट चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रेश्ट अब बताईए मध्य प्रदेश के राजी पाल और संबंदित राजी के मुख्य मंत्री आपको पताना है कहां कहां कि मुख्य मंत्रे मैच करके और बताईए इसका उत्तर क्या होगा क्या सोचना डीपर चौथा इसमें आ रहा है और इसमें आ रहा है ठीक है फिर आपको अभी हमने पढ़ा राम नरेश यादव उत्तर प्रदेश के रहें तो सी पर दूसरा सी पर दूसरा कहां पर है सी पर दूसरा यह यह नहीं कुछ मैंच है क्या क्या उत्तर है बताओ भी कि दीपर फस्ट है और दूसरा ठीक है यह है उसके बाद भागवा दयाल सर्मा हम लोग ने अभी देखा था पीम कुनाचा भी देखा था करना टके रहें ए पर फूर बी इस दा राइट आंसर भी उत्तर होगा अजी बी उत्त पर है सब लोगों का अगे बढ़ते है नेक्स्ट विचार करें फिर से वी एच भी पाटसकर सत्य नारायंट सेना केशी रेडडी ओपी कोहली अब आपको बताना है कि इन राज्यपालों में कौन सम्मेदान सवागा सदस रहा है सम्मेदान सवागा सदस रहा है लियार रख तीन चार रहे है या एक दो तीन रहे है या उपर युक सभी रहे है कौन से मद्य प्रदेश के राजपाल है जो आपके क्या रहे हैं जो सम्मेदान सवागे सदस रहे हैं आपको बताना है बदाईए क्वेश्चन नमबर ट्वेंटी एट का क्या उत्तर होगा ट्वेंटी एट का सदस रहे हैं यह रहे हैं एक दो और तीन शुरूबात के तीन यह सम्मेदान सवागे सदस रहे हैं ठीक है चलो आगे बात करते हैं नेक्स्ट अगल आपको बताना है मद्य कौन से राजपाल लोकायुक्त भी रहे हैं ऐसे कौन से राजपाल हैं जो लोकायुक्त भी रहे हैं पीवी दीख्षिद जीपी सींग एसके जा एंडी ओजा जीपी सींग एसके जा पीवी दीख्षिद ओपी कोली आपको बताना कौन से रहे हैं ट्वेंटी नाइन है ना भी लगाया है उसका उत्तर सही है पीवी देख्षित और जीपी सी गुड परी गुड अगला बताईए मध्य प्रदेश बिधान सवा के पहले उपाद्यक्ष कौन थे उपाद्यक्ष कौन थे स्री बिश्णु बिनायक सरवटे रामकिशोर शुक्ल श्री निवास स्थिवार पहले उपाद्यक्ष कोन नमबर 30 उपाद्यक्ष हाजी श्री बिश्णु बिनायक सर्वते इंदोर में आपने सुना होगा यह सर्वटे बस्टेंड तो आपि बिश्णु बिनायक सर्वटे अंगे जलिए तो यह आपके मैंने आपको राजिपाल आप देखो ध्यान से कलम मुख्यमंत्री के बारे में और आप देखो कि विदान सभा अध्यक्ष के बारे में खूप सारा पढ़ेंगे अभी तीन-चार दिन आपकी पॉलिटी चलेगी तो अब आपको इतना समझ में आया होगा तो इतना समझ में आया होगा कि MP के राजिपालों के कैसा लेवल आएगा ठीक है अगर तैयार कर लोगे तो आपका काम बन जाएगा चलिए तब तक के लिए कल के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए कल फिर मिलेंगे ओके टाटा वाई-वाई झाल झाल झाल